Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों आप मैकबुक में डॉक साइज़ कैसे चेंज कर सकते हैं और आइकन प्रीव्यू जो है कैसे इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। आप यहां पर देख सकते हैं ये आइकन साइज़ जो है आपको इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आप इसको जो है इसका प्रीव्यू जो है डिसेबल भी आप इजीली यहाँ से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर मैकबुक की सेटिंग में आना है। यहाँ पर सिस्टम प्रेफरेंस के ऊपर आप क्लिक कीजिए। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक एंड मेनू बार इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मैग्नीफिकेशन। यहाँ पर ये मेरे पास मैक्स सेटिंग पर है, तो अभी यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर आइकन प्रीव्यू बिल्कुल भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर इसको जो है थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से आइकन प्रीव्यू जो है शो हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैं इसको मैक्स सेटिंग में कर लेता हूँ। यहाँ पर इसको मैक्स कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस आइकन प्रीव्यू जो है आपको इस तरीके से शो हो जाएंगे। और दोस्तों आप जो है इजीली डॉक साइज़ भी जो है यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको मैं यहाँ पर स्मॉल कर लेता हूँ। यहाँ पर से इसकी भी साइज़ को जो है डिक्रीज़ कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डॉक जो है यहाँ पर मैकबुक में चेंज हो रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों बहुत सिंपल है, आप इजीली मैकबुक में डॉक साइज़ और आइकन प्रीव्यू जो है चेंज कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आ गया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।